पौधे के लिए इससे बढ़िया टानिक कोई हो नहीं सकता है। मार्केट में आप खोजते रहेंगे लेकिन फिर भी आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें कि ये आप देख रहे हैं मेरे हाथ में ये सोयाबीन के दाने हैं, बहुत ही बढ़िया पौधे पे काम करता है। और इसमें आपको बताएं कि nitrogen, calcium, sulphur, iron, manganese, phosphorus, copper, potassium, zinc और सेलेनियम बहुत प्रचुर मात्रा में इसमें पाए जाते हैं। और आपको बता दें कि इसके टानिक बना के अपने पौधे पे इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही बेहतरीन पौधा ग्रो करेगा। जैसे मार्केट से आप PGR खरीद के लेके आते हैं पौधे को ग्रोथ करने के लिए, उसको खरीदने की जरूरत नहीं है, आप इसका टॉनिक बनाइए और बनाने के बाद इसका इस्तेमाल करिए। इसका रिस्पांस आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेगा। मात्र आपको 48 से 72 घंटे के अंदर में इसका रिस्पांस आपको मिल जाएगा। बहुत ही बढ़िया ये टॉनिक का काम करता है। जैसे आपको बता दें कि किसी भी पौधे पर इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए आपको बता दें कि कैसे इसको बनाते हैं। दोस्तों वीडियो का अच्छा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपको बता दें सबसे पहले ये मेरे हाथ में ये 200 से 250 ग्राम सोयाबीन का बीज है और 200 से 225 ग्राम करीब करीब होगा ये। तो इसको आपको करना ये है कि आपको 1 लीटर पानी में मिक्स कर देना है। जैसे आपको बता दें कि डोज क्लियर कर दे रहे हैं कि अगर 1 kg ये बीज रहेगा, 1 kg बीज को 4 लीटर पानी में भिगोना है, यानी 250 ग्राम बीज को 1 लीटर पानी में आप भिगो दीजिए। देखिए 1 लीटर पानी मैंने ले रखा है और इस 1 लीटर पानी में इसको हम भिगो देंगे। और आपको बता दें कि कम से कम 10 से 12 घंटे के लिए ये हमको भिगा के रखना है। 10 से 12 घंटे बाद आपको करना ये है कि जब इसको आप निकालेंगे तो ये पूरा अच्छे तरीके से ये फूल जाएगा। जब ये फूल जाएगा तो आपको करना ये है कि उसको अच्छे तरीके से मिक्सर के जार में डाल के और मिक्सर में उसको पीस लेना है, क्योंकि जब इसको पीसेंगे आप तो ये बहुत बारीक बन जाएगा। और एक बात को आपको ध्यान देना है कि जब ये पीस लेंगे तो जो ये पानी 1 लीटर इसमें आपने मिला कर रखा है, पीस के इसी 1 लीटर पानी में आपको फिर डाल के और रख देना है। और इस काम को आपको ध्यान देना है। और उसमें आपको मिक्स करना है गुड़, आपको मिक्स करना है। 250 ग्राम अगर आपका सोयाबीन का बीज है तो 250 ग्राम में आपको 50 ग्राम गुड़ मिक्स करना है। और ये ध्यान रखें मिक्स कब करना है, जब इसको आप मिक्सर में पीस लेंगे, पीसने के बाद इसको मिक्स करना है। और दोस्तों आपको बता दें कि ये जो गुड़ है, गुड़ को आप जब भी इस्तेमाल करिए अपने पौधे के लिए, कोई भी टानिक बनाने में, कुछ भी बनाने के लिए, तो आप मार्केट से हमेशा काला वाला गुड़ ही लेकर आया करिए, क्योंकि काला वाला गुड़ एक तो सस्ता मिलता है और आपके पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया काम करता है। और उसको लाने के बाद देखिए आप 250 ग्राम में 50 ग्राम आप इसमें गुड़ को मिक्स कर दीजिए और थोड़ा सा पहले से उसको आप लिक्विड रूप में बना लें और बनाने के बाद उसमें मिक्स कर दीजिए। और मिक्स करने के बाद आपको 3 से 4 दिन तक उस घोल को रख देना है। ढक्कन ऊपर से लगा के 3 से 4 दिन उस घोल को रख देना है। दोस्तों आपको हम बताएं कि हम बना के रखे थे, आपको हम दिखा रहे हैं।
और ये देखिए, ये करीब करीब देखिए पूरा फूल चुका है। और इसके नीचे आप देखेंगे ध्यान से तो नीचे पूरा इसका जो लिक्विड बैठ गया है। और इसको भी अभी वेस्ट के रूप में नहीं फेंकना है। अगर इसको हम मिक्स करेंगे, देखिए इसको मिक्स करेंगे तो देखिए पूरा ये गैस बना लिया है। और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसको करना ये कि आपको इसको छानना है। आप किसी भी सूती कपड़े से इसको आप छान लीजिए, इसको अच्छे तरीके से आप मिक्स कर दीजिएगा। और आपको बताएं कि ये करीब करीब लिक्विड मैंने बनाया है 2 लीटर, क्योंकि जो सोयाबीन है, सोयाबीन इसे मैंने डाला था 400 से 500 ग्राम, तो उसके लिए आप 2 लीटर पानी ही आपको डालना पड़ेगा। तो इसको हम किसी कपड़े से छान लेते हैं। कोई भी कपड़ा, मोटा सा कपड़ा हो, उसको आप लगा के इसको आप छान लीजिए। और दोस्तों जो ये वेस्ट के रूप में जो बच रहा है इसको आपको फेंकना नहीं है, ये बहुत काम करेगा आपको। जो थोड़ा टाइम लगेगा इसको, क्योंकि जितना बारीक आप इसको छानेंगे उतना ही आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। चलिए आपको हम दिखाते हैं। इसको हम स्टोर भी कर सकते हैं और आपको हम बताएं कि इसको डब्बे में या तो फिर बोतल में इसको भर के आप रख लीजिए, बहुत बढ़िया काम करेगा, क्योंकि ये ज़मीन में भी काम करता है और पौधे के ऊपर भी काम करता है। आपको बताएं कि इसको कितना इस्तेमाल करना है। अगर आपको छिड़काव में इसको इस्तेमाल करना है तो छिड़काव में इस्तेमाल करने के लिए आपको 1 लीटर लेना है पानी और 1 लीटर पानी में डालना है ये 100 ml। उसके बाद अगर इसी लिक्विड को आपको ज़मीन में इस्तेमाल करना है तो लेना है 1 लीटर लेना है पानी और लिक्विड लेना है 200 ml। सीधा ज़मीन में डालने के लिए इसका मात्रा डबल हो जाएगा। आपको बताएं कि देखिए आप, ये 1 से 1.25 लीटर पानी इसमें है टंकी में और इसमें हम 100 ml डाल देते हैं। थोड़ी सी स्पेस ये खाली है तो ये 100 ml हो जाएगा। इसमें हम 100 ml डाल देते हैं छिड़काव में और आपको बताएं कि बहुत ही बढ़िया ये काम करेगा।
एक बार आप इस लिक्विड को स्प्रे करके देखें और इसमें आप नींबू को मिला सकते हैं, शैम्पू मिला सकते हैं, या अगर आपके पास कोई स्टिकर है तो उसको इसमें आप ऐड कर सकते हैं। और ऐड करने के बाद आप किसी भी प्लांट पे इसको छिड़काव कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया इसका रिस्पांस मिलेगा। जो पौधा ग्रो कर रहा है, जो पौधा 20 से 25 दिन का हो चुका है, वो भी ग्रो के स्टेज पे, उस समय इसको इस्तेमाल करिए। आपको बताएं कि हर 10 दिन पे एक बार इस लिक्विड का छिड़काव करिए, रिस्पांस आपको बहुत बढ़िया मिलेगा। इस इंडा का प्लांट है और आपको बताएं कि इस कंडीशन में अगर इस प्लांट को आप स्प्रे कर रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया ये ग्रो करेगा। आप देख सकते हैं ये कद्दू का प्लांट है, इसकी पत्तियां कितनी फ्रेश है और इसको आप छिड़काव करेंगे तो पत्तियां और फैलेगा और ये जो स्टेज है यहाँ से ग्रो बहुत बढ़िया ये करता है। अगर आपको इस तरीके से ज़मीन में देना है तो अगर 1 लीटर पानी है तो 1 लीटर पानी में आप ये 200 ml करीब आप मिक्स कर दीजिए। आपके पास मेजरमेंट होगा तो मेजरमेंट से कर लीजिएगा। और इसको आप 50 ml 100 ml जैसा आपके पास प्लांट है, गमले की साइज है, उस हिसाब से आप इसको दे दीजिएगा। 50 ml 100 ml 200 ml हिसाब से आप इसको दे दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया रिस्पांस मिलेगा। आपको बताएं कि हर 10 दिन पे, हर 15 दिन पे इसको आप रिपीट कर सकते हैं, इसका रिस्पांस आपके सामने खुद मिल जाएगा। एक बात आपको बता दें कि जो ये आप छान के रखे हैं इस भाग को, इसको आपको दोबारा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको करना क्या है कि इसी में फिर आपको पानी भर देना है। पानी आपको उतना ही रहेगा, जैसे अगर ये 250 ग्राम है तो 1 लीटर रहेगा, 500 ग्राम है तो 2 लीटर रहेगा और पानी भर के, लेकिन इसको आप कम से कम एक सप्ताह के लिए इसको दोबारा आपको रखना है, क्योंकि दोबारा भी आप इसको बना सकते हैं और उतना ही बहुत बेस्ट ये काम करेगा। दोस्तों आपको बताएं कि अगर ये लिक्विड आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, आप एक बार बनाइए, बनाने के बाद इस्तेमाल करिए, इस्तेमाल करने के बाद कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा कि इसका रिस्पांस आपको कैसा है, क्योंकि इसका रिस्पांस किसी भी पौधे पे आपको मिलेगा, चाहे इंडोर प्लांट है या आउटडोर प्लांट है, इसको आप दे सकते हैं। जैसे फूल वाला प्लांट है उसको भी ग्रोथ क्या हो सकता है, उसको भी दे सकते हैं। सब्जी वाला प्लांट है उसको भी दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया इसका रिस्पांस आपको मिलता है। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। दोस्तों मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।